Hello friends, welcome to YouTube channel Agri with Avant. Today we discuss about the insect ecology. So let's start the video. What is ecology? Ecology is the study of mechanisms involved in the interaction between the organism and environment. Means ecology होती क्या है? Ecology स्टडी करती है उन मैकेनिज्म्स को, उन बेसिकली उन रीजन्स को जो किसके बीच में इंटरेक्शन करने का काम करते हैं, ऑर्गेनिज्म और उन उनके इन्वायरमेंट के बीच में। ऑर्गेनिज्म और जो एक्सटर्नल इन्वायरमेंट है उनके बीच में क्या रिलेशन है, उसी के मैकेनिज्म को स्टडी करती है हमारी इकोलॉजी। ये इसकी डेफिनेशन है। ये बिल्कुल मैंने एक सिंपल डेफिनेशन डाली इसके अंदर। जर्मन बायोलॉजिस्ट थे हैंस रिटर, 1865 में इन्होंने जो ओरिजिनल टर्म ग्रीक टर्म है ओइक्योलॉजी, वहीं से बाद में आया है इकोलॉजी। तो ये जर्मन बायोलॉजिस्ट द्वारा दी गई थी। जो दो ग्रीक वर्ड्स हैं, ओइकोस इसका मीनिंग होता है हाउस होल्ड और लोगस का मीनिंग होता है स्टडी। मीन जो हाउस होल्ड से बेसिकली रिलेटेड स्टडी को हम इकोलॉजी बोलते हैं, लेकिन बाद में इसका डेफिनेशन मॉडिफाई होती रही समय के हिसाब से। इकोलॉजी हमारा ऑर्गेनिज्म और उनके इन्वायरमेंट के बीच में जो मैकेनिज्म है उन्हीं को स्टडी करता हमारा इकोलॉजी। इकोलॉजी को हम स्टडी किसमें करते हैं? इकोलॉजी को फर्स्टली हम स्टडी करते हैं पॉपुलेशन में। पॉपुलेशन क्या होता है? Group of individuals occurring in a given area. कुछ जो इंडिविजुअल्स का ग्रुप है, मान लिया कुछ ह्यूमंस का ग्रुप है, एक पर्टिकुलर एरिया में रह रहा है, मान लिया राजस्थान में है, वो छः करोड़ लोग रह रही हैं, एक स्पीसीज है ह्यूमंस वाली, तो वो हमारी क्या होगी, पॉपुलेशन होगी, गिवन एरिया में रह रहे वो। कम्युनिटी क्या होती है? सारी की सारी पॉपुलेशन एक स्पेसिफाइड टाइम में, मान लिया वहाँ पे जो शेर की भी स्पीसीज हैं, चीते की भी स्पीसीज है, सब कुछ मिला के वो सारी की सारी वो एक कम्युनिटी बनाती हैं। मैं एक सिंपल एग्जांपल ले रहा हूँ यहाँ पे, कम्युनिटी बना रही हैं। फिर आता हमारा ecosystem, community and the non living environment. जो हमारे कम्युनिटी थी, कम्युनिटी क्या थी? सारी की सारी पॉपुलेशन एक स्पेसिफाइड एरिया में, बहुत सारी कम्युनिटी मिलकर, मतलब एक कम्युनिटी मिलकर जो नॉन लिविंग इन्वायरमेंट के साथ जो इंटरेक्शन करती है वही हमारा इकोसिस्टम बनाती है, क्योंकि वो एनर्जी का एक्सचेंज करते हैं एक दूसरे से। नेचर में से उनको एनर्जी मिलती है, फिर वो वापस नेचर में, एनवायरनमेंट में एनर्जी को लूज करते हैं। यही सब हमारा इकोसिस्टम के अंदर आता है, ठीक है। फिर आता हमारा, मैंने यहाँ पे डाला है नेचुरल और एग्रो इकोसिस्टम में। नेचुरल जो हमारा प्राकृतिक रूप से जो इकोसिस्टम है, और एग्रो इकोसिस्टम कौन सा होता है, जो हमने खेत के रूप में जो डेवलप किया है, ठीक है। नेचुरल हमारा कौन सा जो प्राकृतिक रूप से है, और एग्रो हमारा एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। फर्स्ट आता है हमारा इनके बीच में डिफरेंस, जो नेचुरल इकोसिस्टम है वो उसके अंदर बायोटिक डाइवर्सिटी ज़्यादा होती है, एग्रो इकोसिस्टम में कम होती है, क्योंकि जो नेचुरल इकोसिस्टम है वो हमारा प्राकृतिक रूप से होता है, तो उसमें जैव विविधता हमेशा ज़्यादा ही होगी।
इसके अंदर जो हमारा ट्रॉफिक स्ट्रक्चर होता है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है नेचुरल वाले में, और एग्रो वाले में ट्रॉफिक स्ट्रक्चर सिंपल होता है। ट्रॉफिक स्ट्रक्चर हमारा किससे रिलेटेड होता है, जो एनर्जी का एक्सचेंज करते रहते हैं एक दूसरे के साथ में। मान लिया एक INSECT को वो वाला INSECT खा रहा है, वो उस INSECT को फिर फर्दर आगे कोई खा रहा है, तो ये चेन है ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती है नेचुरल वाले में, क्योंकि आपको पता है हज़ारों लाखों स्पीसीज होते हैं इस एक नेचुरल इकोसिस्टम में, और जबकि एग्रो इकोसिस्टम में तो केवल कुछ ही गिनी चुनी स्पीसीज होती हैं, तो उनका स्ट्रक्चर सीधी बात है सिंपल ही होगा। फिर हमारा आता है थर्ड डिफरेंस में क्या है, जो नेचुरल बैलेंस है वो एग्जिस्ट करता है नेचुरल इकोसिस्टम में, और उसमें देखेंगे हम नेचुरल बैलेंस नहीं होता है क्योंकि वो ह्यूमन द्वारा कंट्रोल्ड होता है। जो प्राकृतिक रूप से एक जो बैलेंस होता है, हमेशा इक्विलिब्रियम की कंडीशन होती है, वो सिर्फ हमारे नेचुरल इकोसिस्टम में ही होगी। और ये मॉडरेटली प्रोडक्ट प्रोडक्टिव होते हैं, मीन्स जो उत्पादन करने की क्षमता है वो इनमें मॉडरेट लेवल पर ही होती है। जबकि एग्रो इकोसिस्टम में देखोगे तो आप बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव होते हैं, क्योंकि हम ह्यूमन से उसको कंट्रोल कर रहे हैं, उसके अंदर हम फर्टिलाइज़र डाल रहे हैं, जो भी है उसके कारण उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है। नेचुरल इकोसिस्टम में आप एक बात और देखोगे, इनके अंदर जो पेस्ट और डिजीज़ आउटब्रेक हैं वो अनकॉमन होते हैं। मीन्स जो पेस्ट और डिजीज़ का अचानक आक्रमण होता है, एक एकदम वो पैदा हो जाते हैं, वो वाली कंडीशन नेचुरल इकोसिस्टम में कम होती है। क्यों होती है? क्योंकि वहाँ पर उनके जो दूसरे INSECT होते हैं वो उनको कंज्यूम कर लेते हैं, इसके कारण एक बैलेंस बना रहता है। इसके कारण डिजीज़ और पेस्ट के आउटब्रेक कॉमन अनकॉमन होते हैं। <clears throat> जबकि आप एग्रो इकोसिस्टम में देखोगे तो पेस्ट और डिजीज़ आउटब्रेक है वो बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं, क्योंकि आप अगर नॉर्मल फील्ड में भी देखोगे तो बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर किसानों की फसलों को तबाह कर देते हैं। कई बार पिंक बॉल वॉर्म आ जाता है, कई बार वाइट फ्लाई आ जाता है, तो ये एग्रो इकोसिस्टम में कॉमन होते हैं ज़्यादा। ये हमारा इनके बीच में डिफरेंस था। फिर आता हमारा बायोम। बायोम क्या होता है? <clears throat> जो वर्ल्ड की मेजर कम्युनिटीज़ हैं इनको हमने किस बेस पे क्लासीफाई किया है? वेजिटेशन के बेस पे, और किस तरह वो अडेप्ट करती हैं उस पर्टिकुलर इन्वायरमेंट में, वही हमारा बायोम होता है। जो दुनिया भर की सारी कम्युनिटीज़ हैं उनको हमने किस, हमने कैसे क्लासीफाई किया है उनको कि यहाँ पर किस तरह की वेजिटेशन होती है। मान लिया ग्रास लैंड के अंदर है वो अलग तरह की वेजिटेशन होगी, दूसरी तरफ आप डेजर्ट में जाओगे या फिर ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में जाओगे तो वहाँ पर अलग तरह की वेजिटेशन होगी। वही हमारा बायोम बताता है। और ये भी बताता है कि <clears throat> जो पर्टिकुलर ऑर्गेनिजम्स हैं वो कैसे उस इन्वायरमेंट के प्रति ढले हुए हैं, उनके अडेप्टेशन क्या है। एग्जाम्पल आप इसमें लिख सक-, लिख सकते हैं ग्रासलैंड और डेजर्ट। फिर आता हमारा बायोस्फीयर। अर्थ के जितने भी इकोसिस्टम हैं वो जो पूरा ग्लोबल लेवल पर जो काम कर रहे हैं, ग्लोबल स्केल पर जो काम कर रहे हैं, वही हमारा बायोस्फीयर होता है। सारे के सारे इकोसिस्टम मिलकर एक पूरा पृथ्वी के लेवल पर जो काम कर रही हैं <clears throat> वो हमें बायोस्फीयर बताता है।
फिर हमारा आता है ECOLOGY को हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है, एक तो ऑटो इकोलो-, ऑटो ECOLOGY और दूसरा है साइन ECOLOGY। ऑटो ECOLOGY क्या होता है? स्टडी ऑफ इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म और a species in relation to the environment. इसके अंदर हम एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म, कोई भी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म हो सक-, हो सकता है, मान लिया आप हैं, मैं हूँ, और हमारी दो या फिर स्पीसीज, मान लिया होमोसेपियन स्पीसीज है, उसका एनवायरनमेंट के साथ क्या संबंध है, क्या रिलेशन है, यही हमारा ऑटो ECOLOGY बताता है। ये होता है पॉपुलेशन ECOLOGY, इसको हम पॉपुलेशन ECOLOGY भी बोलते हैं ऑटो ECOLOGY को। फिर आता है सिन ECOLOGY, ये क्या होता है? कम्युनिटी ECOLOGY होता है, study of group of organism of different species. अलग-अलग जो स्पीसीज हैं उनका जो टोटल ग्रुप है ऑर्गेनिजम्स का, वो एक यूनिट की तरह काम करता है, वही हमारा सिन ECOLOGY होता है। सारे के सारे ऑर्गेनिज्म अलग-अलग स्पीसीज के मिल करके एक यूनिट की तरह काम करते हैं, वही हमारा क्या होता है? सिन ECOLOGY। मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। अगर फिर भी आपको कहीं पे भी डाउट होता है और कमेंट सेक्शन में अपना डाउट जरूर छोड़ के जाना, हम कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी आपका सॉल्यूशन किया जाए, और वीडियो को कंप्लीट देख के जाना। फिर आता हमारा importance of ECOLOGY in pest management, means जो कीट प्रबंधन है उसके अंदर इसकी क्या इंपॉर्टेंस है ECOLOGY की। इंपॉर्टेंस ऑफ ECOLOGY की महसूस क-, हमें कब ज़रूरत महसूस हुई, क्योंकि जब हमने अंधाधुंध नाइट्रोजन फर्टिलाइजर्स का यूज़ किया, एक्सेस से यूज़ किया, हमने हाई यील्डिंग वैरायटीज़ का यूज़ किया, हमने पेस्टिसाइड को इनडिस्क्रिमिनेटली यूज़ किया, मीन्स हमने ये सोचा ही नहीं इसके नुकसान भी हो सकते हैं कुछ, हमारी हेल्थ के ऊपर नुकसान आने, आने लग गया। हमने मोनोकल्चर को अडॉप्ट कर लिया, मीन्स जिसके अंदर हम सिर्फ एक क्रॉप के पीछे लगे हुए हैं, पीछे लगे हुए हैं। जैसे मान लिया नॉर्दर्न इंडिया में खासकर पंजाब, हरियाणा, वेस्ट यूपी, इन रीजन्स में आप देखोगे तो बिल्कुल राइस के पीछे किसान लग गया है, तो ये मोनोकल्चर है, उसके अलावा कोई वो कुछ देख ही नहीं रहा, वो हमारा मोनोकल्चर में आता है। इसके कारण हमें ECOLOGY की महत्व समझ में आया कि क्योंकि इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट की जो कंसेप्ट आया बाद में, वो किसके ऊपर बेस है, वो ECOLOGY के ऊपर भी ही बेस है। इसलिए जो पेस्ट मैनेजमेंट है वह वो अप्रोच अडॉप्ट की गई और वो सारी की सारी अप्रोच हमारी ECOLOGY के ऊपर बेस ही थी। ये हमारी इंपॉर्टेंस थी इसकी। फिर होता है balance of life. Balance of life क्या होता है? प्राकृतिक रूप से देखोगे आप एक कांस्टेंट इंटरेक्शन होता है किसके बीच में, बायोटिक पोटेंशियल के बीच में और इन्वायरमेंट रेजिस्टेंस के बीच में। बायोटिक पोटेंशियल हमेशा क्या करता है, पॉपुलेशन को increase, tends to increase the population, means population को इंक्रीज करने में हेल्प करता है। दूसरी तरफ इन्वायरमेंटल रेजिस्टेंस मीन्स जो प्राकृतिक रूप से जो रेजिस्टेंस है वो हमारा पॉपुलेशन को डिक्रीज करने का काम करता है। इन दोनों के बीच में एक इक्विलिब्रियम की कंडीशन को ही हम क्या बोलते हैं, बैलेंस ऑफ लाइफ।
बैलेंस ऑफ लाइफ में मेरे हिसाब से कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि बायोटिक पोटेंशियल हमेशा पॉपुलेशन को इंक्रीज करता है और इन्वायरमेंटल रेजिस्टेंस उसको डिक्रीज करने की कोशिश करता है। इन्हीं के बीच में जो इक्विलिब्रियम की कंडीशन होती है, जो डायनेमिक इक्विलिब्रियम होता है, वही हमारा बैलेंस ऑफ लाइफ होता है। इससे पॉपुलेशन मेंटेन रहती है। ठीक है, फिर आता हमारा factor that determine the insect abundance. कौन कौन से फैक्टर हैं जो INSECT के अबंडेंस को अफेक्ट करते हैं? सबसे पहला आता हमारा BIOTIC POTENTIAL, जो हमने अभी ऊपर देखा था। ये क्या होता है? Maximum rate at which the population of a given species, ये वो वाला मैक्सिमम रेट होता है जब एक गिवन स्पीसीज की पॉपुलेशन इंक्रीज कर सकती है, जब कोई लिमिट ना हो इसकी रेट ऑफ ग्रोथ की। मीन्स हमने उसको मान लिया फूड अबंडेंट दे दिया, उसको जो जो चीज़ें चाहिए नेचर के अंदर, जो बैलेंस चाहिए, सब कुछ चाहिए, टेम्परेचर क्या चाहिए, हमने सब कुछ उसको बैलेंस्ड वे में दे दिया। फिर उसका मैक्सिमम रेट क्या होगा पॉपुलेशन को इंक्रीज करने का, वही BIOTIC POTENTIAL होता है कि कोई भी स्पीसीज कितने अपनी पॉपुलेशन को इंक्रीज कर सकती है। मान लिया हमने सब कुछ बेस्ट कंडीशन दे दिया और एक INSECT है वो पर डे एक हज़ार एग को ले कर, कर सकता है, वो उसका BIOTIC POTENTIAL है। ठीक है, फिर आता है इन्वायरमेंटल रेजिस्टेंस। ये फिजिकल और बायोलॉजिकल रेजिस्टेंस है जो प्रिवेंट करता है एक स्पीसीज को उसके BIOTIC POTENTIAL को रीच करने से। हमेशा हम अबंडेंटली हमारे पास कुछ भी नहीं होता, रिसोर्सेज हमेशा एक लिमिटेड वे में अवेलेबल होते हैं, वही हमारा फिजिकल और बायोलॉजिकल रूप में होते हैं। कुछ फिजिकल में दिखते हैं, कुछ बायोलॉजिकल रूप से दिखते हैं। वही हमारा इन्वायरमेंटल रेजिस्टेंस होता है कि कोई भी स्पीसीज अपना लिमिट को ज़्यादा क्रॉस नहीं कर पाती क्योंकि उसको इन्वायरमेंटल रेजिस्टेंस रोक देता है, उसके ऊपर चेक लगा देता है। ठीक है, types of E R, E R क्या यहाँ पे क्या है? Environmental resistance. BIOTIC factors हैं एक तो इसमें इन्वायरमेंटल रेजिस्टेंस में, इसमें आता हमारा डेंसी, density dependent factors. BIOTIC factors हमारे डेंसिटी डिपेंडेंट फैक्टर्स होते हैं और एबायोटिक फैक्टर्स हमारे डेंसिटी इंडिपेंडेंट फैक्टर्स होते हैं जो डेंसिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करते। BIOTIC POTENTIAL क्या था? मैक्सिमम रेट था पॉपुलेशन को इंक्रीज करने का। इन्वायरमेंटल रेजिस्टेंस क्या था? फिजिकल और बायोलॉजिकल जो रेजिस्टेंस था ना, बायोलॉजिकल पोटेंशियल पर रीच करने से जो रोक रहा था वो हमारा क्या था? Environmental resistance. फिर आता हमारा effect of BIOTIC factors on insect population. BIOTIC factors का क्या इफेक्ट है? सबसे पहला आता है रिलेशनशिप अमंग ऑर्गेनिजम्स, कि BIOTIC factors दो चीज़ों से डील करता है। एक तो ऑर्गेनिजम्स के बीच में क्या रिलेशनशिप है, उनके आपस में उनके बीच में क्या रिलेशनशिप है, एक तो इस फैक्टर से डील करेगा। दूसरा फूड का क्या रिलेशन है ऑर्गेनिज्म के साथ। ठीक है, दो फैक्टर्स के, एक तो खुद में क्या रिलेशन है, एक उनका फूड के साथ क्या रिलेशन है। आज हम BIOTIC factors को ही स्टडी कर, करेंगे। हो सकता है वीडियो लंबी हो, लेकिन आप पूरा वीडियो मैंने इसमें मैक्सिमम कवर करने की कोशिश की है, इसलिए वीडियो लंबी बन सकती है।
फिर आता है रिलेशनशिप अमंग ऑर्गेनिज्म। सबसे पहले हम ये स्टडी करेंगे कि ऑर्गेनिजम्स के बीच में क्या रिलेशन है। इसके अंदर हमारा फर्स्ट है intraspecific relation, association of individuals of same species. Same species के इंडिविजुअल के बीच में क्या रिलेशनशिप है। मान लिया होमोसेपियंस हैं, आप और मैं हूँ, इसके हमारे बीच में जो क्या रिलेशनशिप है, क्या रिलेशन है, वही हमारा क्या होगा, इंट्रा स्पेसिफिक रिलेशंस। सबसे पहला आता हमारा एग्रीगेशन। ह्यूमंस में भी होता है ना, हमारी जैसे कॉलोनी होती है तो ये कम्युनिटी होती है, ये सब हमारा किसमें आता है, इंट्रा स्पेसिफिक ही रिलेशन ही तो ये। फर्स्ट आता है हमारा aggregation, tendency of individuals of the same species to concentrate in numbers. ठीक है, देखो कुछ इंडि-, हमारे इंडिविजुअल्स होते हैं, ये कुछ सेम स्पीसीज के ये कंसंट्रेट हो जाते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के बजाय। मान लिया नॉर्मल पॉपुलेशन थी, अ, पचास पर स्क्वायर किलोमीटर, लेकिन वो बहुत ज़्यादा डेंस हो जाएं, मान लिया कोई एक सिटी की तरह हो जाएं, वो होता है हमारा एग्रीगेशन। सिटी वैसे इसका एग्जांपल नहीं लिख सकते हम, लेकिन मैं इसको एक्सप्लेन करने के लिए बता रहा हूँ। एग्रीगेशन हमारा होता है जब बहुत सारे इंडिविजुअल्स अपने नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की बजाय ज़्यादा कंसंट्रेट हो जाएं। फिर आता हमारा कैनाबेलिज्म। कैनाबेलिज्म क्या होता है, अब मतलब eating of the individuals own body, ये तो खुद की बॉडी को खा जाते हो या फिर दूसरे इंडिविजुअल्स की बॉडी को खा जाते हैं अपने आप को ग्रो करवाने के लिए। सेम स्पीसीज में होता है ये। जैसे हमारा हेलिकोवर्पा आर्मिगेरा होता है, अगर आप उसको एक, अ, ग्रो करवाओगे ना कहीं पे, कहीं किसी मीडियम में, तो अगर वहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा है तो वो अपने साथी को खा जाएगा। ये हमारा कैनाबेलिज्म होता है। फिर आता हमारा कंपटीशन। सेम स्पीसीज जो कुछ चीज़ों के लिए कम्पीट करते हैं, जैसे स्पेस के लिए कम्पीट करते हैं, मुझे ज़्यादा जगह चाहिए, मुझे ज़्यादा चाहिए। लाइट के लिए कंपटीशन करती हैं, मुझे ज़्यादा लाइट चाहिए। इसी तरह फूड के लिए कंपटीशन करती हैं। मीन्स दो सेम स्पीसीज के इंडिविजुअल के बीच में जो कंपटीशन होता है वो ये उसी को हम कंपटीशन में रखते हैं। अट्रैक्शन क्या होता है, जो अपोजिट सेक्सेस एक दूसरे के प्रति अट्रैक्ट होते हैं, वही हमारा अट्रैक्शन होता है। फिर आता हमारा पेरेंटल केयर। पेरेंटल केयर का भी आपको पता है कि जो इसके अंदर केयर होती है एग की या फिर ब्रूड नेस्ट की, मीन्स एक घोंसले की तरह है, ताकि लार्वा के जो लार्वा को फूड मिलता रहे, या तो प्लांट पे ही मिल जाएगा लार्वा को फूड, या फिर उसको फूड मटेरियल मिल जाएगा कहीं बाहर से, जैसे अपने पक्षी भी देता है ना अपने उसको चूजे को, तो वही हमारा पेरेंटल केयर होता है, जिसके अंदर हम केयर करते हैं एग की और ब्रूड नेस्ट की। एग्जाम्पल इसका ईयरविग। सोशल लाइफ क्या होता है, कुछ इंसेक्ट जो कॉलोनीज के बीच में कॉलोनी में रहते हैं और इनके अंदर लेबर का भी डिवीजन होता है अच्छे से। जैसे आपने हनी बी में देखा होगा, कुछ वर्कर होते हैं, एक उनके अंदर वो रानी मक्खी होती है जो पूरे कम्युनिटी को लीडर होती है। ये सोशल लाइफ होता है, उनके अंदर काम भी डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। कुछ सोल्जर होते हैं जो रक्षा करने का काम करते हैं।
ये हमारे सारे के सारे क्या थे, इंट्रा स्पेसिफिक रिलेशंस, ठीक है। फिर हमारे आते हैं interspecific relations, association of individuals of different species. अलग अलग स्पीसीज के इंडिविजुअल्स के बीच में क्या रिलेशनशिप है। ऊपर वाले में क्या था, इंट्रा में क्या था, सेम स्पीसीज के इंडिविजुअल्स के बीच में क्या रिलेशनशिप है, और इसमें स्पीसीज अलग अलग हो गई हैं इंटरस्पेसिफिक में। देखो इसमें टेबल फॉर्मेट में दिया है ताकि आपको आसानी हो। सबसे पहला हम देखते हैं टाइप ऑफ इंटरेक्शन। सबसे पहला ये पी आई है यहाँ पे, पॉजिटिव इंटरेक्शन। इंटरेक्शन हमने म्यूचुअलिज्म दिया है, म्यूचुअलिज्म दिया है। स्पीसीज ए को भी फायदा होगा और बी को भी फायदा होगा। इसके अंदर म्यूचुअलिज्म में ए को भी फायदा होगा, कोई स्पीसीज दोनों अगर आपस में इंटरेक्ट कर रही हैं तो ए को भी फायदा बी को फायदा है। ये हमारा पॉजिटिव इंटरेक्शन है। नेचर ऑफ इंटरेक्शन क्या होता है इसमें, ओब्लिगेटरी इंटरेक्शन होता है, मीन्स पक्का हमेशा फायदा होगा, और फेवरेबल होता है ये दोनों के लिए। इसके अंदर घाटा किसी का नहीं है, दोनों का फायदा ही है। जैसे बिजनेस में कई बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स आपस में रिलेशन करते हैं ना, तो उसे वो ऐसे डील करते हैं कि दोनों को फायदा हो, वो म्यूचुअलिज्म है। सेकंड हमारा क्या है, प्रोटो कोऑपरेशन। ये भी पॉजिटिव है, पॉजिटिव इंटरेक्शन है, इसके अंदर भी दोनों का फायदा होगा, लेकिन इसके अंदर खासियत क्या है, जो ओब्लिगेटरी नहीं है। ऊपर वाला ओब्लिगेटरी था, ये ओब्लिगेटरी नहीं है। फायदा तो दोनों का है लेकिन ओब्लिगेटरी नहीं है, मीन्स पक्का होता है, ओब्लिगेटरी होता है हमारा अनिवार्य है कोई चीज़। थर्ड हमारा आता है कॉमनसेलिज्म। ये भी पॉजिटिव इंटरेक्शन में ही रखते हैं हम, क्योंकि इसके अंदर एक स्पीसीज का फायदा होता है और दूसरे का ना फायदा ना नुकसान। ये हमारा होता है कॉमनसेलिज्म। इसके अंदर हमारा ए तो बेनिफिट होता है लेकिन बी हमारा अनअफेक्टेड होता है, उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। फोर्थ हमारा क्या है, प्रिडेशन, मीन्स एक दूसरे को पूरी तरह प्रिडेट कर देते हैं, प्रे कर लेते हैं उनका। ये है नेगेटिव इंटरेक्शन। इसके अंदर एक का तो फायदा हो रहा है लेकिन दूसरा तो घाटे में जा रहा है ना, तो इसको हम नेगेटिव इंटरेक्शन में रखते हैं, ठीक है। बी को नुकसान होता है इसमें। सिक्स्थ हमारा पैरा, पैरासिटिडोइज्म, ये भी नेगेटिव रिलेशंस है। इसके अंदर भी एक का फायदा दूसरे का नुकसान। जैसे हम ऊपर बताया था प्रेडेशन में सेम उसमें इसी तरह होता है, एक का फायदा दूसरे का घाटा। सेम हमारा पैरासिटिज्म है सिक्स्थ वाला, ये भी नेगेटिव इंटरेक्शन है, एक का फायदा दूसरे का नुकसान। फिर सेवन्थ आता हमारा कंपटीशन। कंपटीशन में हमेशा दोनों का ही घाटा होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो डायरेक्ट इनहिबिशन होता है of each species by other, means एक दूसरे के साथ बिल्कुल कम्पीट कर रहे हैं हर चीज़ के लिए वो, तो दोनों का ही नुक-, नुकसान हो रहा है, डायरेक्ट इनहिबिशन हो रहा है दोनों स्पीसीज का। फिर हमारा नेक्स्ट आता है आठवां, ये पॉजिटिव रिलेशनशिप है एमेंसेलिज्म। इसके अंदर हम नहीं नहीं सॉरी सॉरी एमेंसेलिज्म हमारा नेगेटिव इंटरेक्शन होता है, ये पॉजिटिव नहीं होता है। पॉजिटिव का आप यहाँ पे, यहाँ से कट कर देना।
एक स्पीसीज का नुकसान हो रहा है, दूसरे का कोई फ़ायदा ना नुकसान। जो पॉपुलेशन है वो इनहिबिटेड हो रही है, मीन्स उसको, उसका यूज यूटिलाइज किया जा रहा है, दूसरे का फ़ायदा नहीं है ना नुकसान है उसका, ये नेगेटिव रिलेशनशिप है, ठीक है। फिर हमारा आता है न्यूट्रलिटी, मीन्स न्यूट्रल वाली कंडीशन, ना उसका फ़ायदा ना उसका फ़ायदा, ना उसका नुकसान ना उसका नुकसान, जीरो वाली कंडीशन होती है ये। None of the population is affected, किसी का एक दूसरे के साथ अफेक्ट नहीं होता। यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एक बार, ठीक है, ले लिया स्क्रीनशॉट। हम हम आगे चलते हैं। म्यूचुअलिज्म, प्रोटोकॉर्पोरेशन, कॉमनसेलिज्म, ऐसी ऐसी चीज़ आपको एक बार रिवाइज करोगे तो हो जाएंगी, इतनी ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं है ये, हम सदा से इसको पढ़ते आए हैं। इसका भी ले लीजिए स्क्रीनशॉट, ठीक है। फिर हमारा आता है फूड। फूड क्या होता है? ओमनीवोर्स आपने सुना होगा, जो दोनों प्लांट्स को भी फीड करते हैं और एनिमल्स पे भी फीड करते हैं। इसका एग्जांपल हमारा वास्प्स। हर्बीवोर्स क्या होते हैं? जो लिविंग प्लांट्स के ऊपर रहते हैं। हर्बीवोर्स के हमने तीन टाइप्स में डिवाइड किया है। सबसे पहला हमारा पॉलीफोगस, ये बहुत सारी वाइड रेंज ऑफ कल्टीवेटेड और वाइल्ड प्लांट्स के ऊपर फीड करते हैं। मीन्स मान लिया इसको सहतूत का पेड़ मिल गया, उसके बाद उसको जामुन का पेड़ मिल गया, अलग अलग स्पीसीज है दोनों, तो दोनों को ही खा जाएंगे, ये किसी को नहीं बख्शते, ठीक है। इनको वाइल्ड प्लांट्स मिल जाओ, इनको कल्टीवेटेड प्लांट्स मिल जाओ, इनको गेहूं मिल जाओ, इनको चावल मिल जाओ, कुछ भी मिल जाओ बस। ये हमारा है लोक्यूस्ट और ग्रास ऊपर, जो हमारे टिड्डी होती है वो किसी को नहीं छोड़ती। जब भारत में आती है, पहले आती थी तबाह करके चल जाती थी, हर हर पेड़ों को बिल्कुल खा जाती थी, सब पत्तों को, ठीक है। फिर आता हमारा मोनोफेगस, ये सिंगल स्पीसीज होते हैं प्लांट के, जैसे राइस स्टेम बोरर है, वो सिर्फ उसके तने को छेदने का काम करता है चावल को, और वो कुछ काम नहीं करता, वो हमारा मोनोफेगस है, एक सिंगल स्पीसीज को नुकसान पहुंचाता है। फिर हमारा आता है ओलिगोफेगस, ये सिर्फ एक बोटेनिकल फैमिली को नुकसान पहुंचाता है, एक जो बोटनी से एक फैमिली होती है सिर्फ उसी को नुकसान पहुंचाता है, जैसे हमारा डायमंड मोथ, ठीक है। फिर हमारा आता है, ये हमारे तीनों टाइप हो गए हर्बीवोर्स के। हर्बीवोर्स के बाद नेक्स्ट हमारा कौन सा था? सेप्रोफेगस, सेप्रोफाइट भी बोल सकते हैं हम इसको, जो डेड डिकेइंग लीव्स को खाने का काम करते हैं, प्लांट्स को, एनिमल्स को खाने का काम करते हैं, जैसे ड्रोसोफिला फ्लाइज, ये हमारे स्पेरोफाइट में आते हैं। फिर हम हमारा क्या होता है, quantity and quality of food, जो गुणवत्ता और मात्रा फूड की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने का काम करती है इंसेक्ट की सर्वाइवल में, मीन्स उसके जीने में, वो जिएगा या नहीं वो इसी के ऊपर डिपेंड करता है कि किस क्वालिटी का और कि, कितनी मात्रा में, कित, कितनी क्वांटिटी में उसको फूड मिल रहा है, उसकी लॉन्गेविटी कितना है, लॉन्गेविटी मीन्स कितना जिएगा वो भी इसी बात के ऊपर डिपेंड करता है फूड के ऊपर। वो डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, किस जगह वो फैला हुआ है, अगर उसको अबंडेंट फूड ही नहीं है वहाँ पे तो वो क्यों रुकेगा, तो उसके डिस्ट्रीब्यूशन को भी अफेक्ट करता है, उसके रिप्रोडक्शन को भी अफेक्ट करता है, उसका प्रजनन दर है वो डायरेक्ट इसी से अफेक्टेड होगा। तो ये सब हमारा फूड के बारे में था, ठीक है। जो फूड का भी रिलेशनशिप था वो हमारा इसमें हो गया। यहाँ पे हमारे वीडियो का होता है एंड।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। Thank you friends, have a nice day.